AIPPA बहुत अच्छा मीडिया चैनल है और मैं आप लोगों को जो काम आप लोग कर रहे हैं इसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
जी।
और मैंने ये महसूस किया है कि AIPPA एक ऐसा मीडिया ग्रुप है कि जो निष्पक्ष होके जनता के बीच में काम कर रहा है। विकास के कार्य अधूरे रह गए हैं, उनको पूरा कराने का मैं पूरा संकल्पित हूँ कि उनको पूरा कराऊंगा।
जी।
यूनिवर्सिटी मुरादाबाद में एक बननी चाहिए, सरकारी यूनिवर्सिटी, वो उसको बनवाने के लिए पूरा संकल्प मैंने लिया हुआ है।
नमस्कार, मैं नूर, आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, एक ऐसा संगठन जो बात करता है कि राजनीति को प्रोग्रेसिव कैसे किया जाए, यानी वे सभी मुद्दे जो जनता के मुद्दे हैं, जन सरोकार के मुद्दे हैं, उन मुद्दों को उजागर कैसे किया जाए। देश में राजनीति तो होती है, लेकिन राजनीति धर्म जात पात पे होती है, हिंदू मुस्लिम पे होती है, राजनीति विकास पे नहीं होती है। AIPPA का मकसद है कि राजनीति हो, विकास के मुद्दों पे राजनीति हो। तो आज इसी कड़ी में हमारे साथ मौजूद है मुरादाबाद नगर विधानसभा के बीजेपी की तरफ से विधायक रितेश कुमार गुप्ता जी। तो सबसे पहले रितेश जी, आपके AIPPA के मंच पर बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आ- आप बताइए कि कौन से विकास मॉडल आप इस विधानसभा में लागू किए हैं?
मुरादाबाद में बहुत अधिक विकास हुआ है।
जी।
मुरादाबाद में आरओबी का निर्माण हुए हैं, एफओबी के निर्माण हुए हैं, सड़कों के निर्माण बहुत बड़े स्केल पे हुए हैं। यदि कहा जाए तो मेरे ही द्वारा लगभग एक हज़ार से ज़्यादा सड़कों का निर्माण विभिन्न विभागों द्वारा किया गया है। लोकोशेड पुल का निर्माण, जो कि मुरादाबाद की विकास के लिए एक बहुत बड़ा इशू था, शहर को दिल्ली रोड से जोड़ने के लिए लोकोशेड का पुल का निर्माण मेरे द्वारा करवाया गया। उसके अलावा कांठ रोड को दिल्ली रोड से जोड़ने के लिए एक सोनकपुर आरओबी का निर्माण भी चल रहा है और शीघ्र में मेरे को लगता है दस पंद्रह दिन में वो भी चालू हो जाएगा। उसके अलावा Govind Nagar foot over bridge का निर्माण मेरी विधानसभा में हुआ है। उसके अलावा एक पीएचसी का निर्माण लाइन पार क्षेत्र में मेरे द्वारा करवाया गया है। तो विकास का बहुत काम मुरादाबाद में हुआ है और चल रहा है।
जी, अगर पिता नगरी मुरादाबाद की बात करें तो यहाँ पे रोज़गार में कितनी इजाफा हुई है?
मुरादाबाद में यदि मुरादाबाद सिटी की बात करें तो लगभग आठ हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट मुरादाबाद से होता है, जिससे हमारे देश को विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है।
जी।
उसके अलावा लगभग दस हज़ार करोड़ का काम लोकल का यहाँ पे है, पूजा के आइटम्स का, ब्रास का, स्टील के बर्तनों का, पीतल के बर्तनों का बहुत बड़ा काम यहाँ पे है। तो मुरादाबाद में विकास के साथ साथ रोज़गार भी लगातार लोगों को उपलब्ध हुए हैं।
जी। आ, अगर शिक्षा की बात करें तो यहाँ के प्राइमरी स्कूल और इंटर कॉलेज में पढ़ाई की व्यवस्था कैसी है?
हमारी सरकार आने के बाद जो प्राइमरी स्कूल्स हैं, बेसिक विद्यालय हैं, सबका स्तर बहुत अच्छा हुआ है।
जी।
बच्चों को ड्रेसेस देने का काम, निःशुल्क किताबें देने का काम, जूते मोजे देने का काम हमारी सरकार ने किया है।
रितेश जी, सभी पार्टी अपने आप को लोकतांत्रिक कहती है। अगर कोई जनता जानना चाहे कि लोकतांत्रिक वाकई में कौन सी पार्टी है तो ये कैसे डिसाइड करे आपके हिसाब
लोकतंत्र का सम्मान करने वाली भारतीय जनता पार्टी है, इसमें कोई शक नहीं है।
जी।
बाकी पार्टी लोकतंत्र नहीं, परिवारवाद और या तो परिवार की पार्टी है या फिर अपनी बनाई एक ही व्यक्ति का पार्टी में राज है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि जिसमें भारतीय जनता पार्टी का बूथ अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है।
जी।
लोकतंत्र की पार्टी जो भी है वो भारतीय जनता पार्टी है।
भारतीय जनता पार्टी अभी देश में सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन क्या कारण है कि इतनी बड़ी पार्टी को लोग छोड़कर, खास करके नेता लोग जो कद्दावर नेता वो छोड़ के जा रहे हैं?
नहीं नहीं, आप एक पहलू देख रहे हैं। अगर लोग जा रहे हैं तो लोग आ भी तो रहे हैं, और जो लोग जा रहे हैं उनका अपना एजेंडा है जी, उनका अपना निजी एजेंडा है। उनको अपने परिवार के लोगों के लिए टिकट चाहिए या उसके अलावा उनको और भी टिकट चाहिए, तो वो सब लोग दल बदलू हैं। पहले आए थे, किसी और दल से आए थे, फिर वापस चले गए, तो उससे भारतीय जनता पार्टी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
जी, भारतीय जनता पार्टी पर फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आम जनता जिनका विश्वास होता है कि इस नेता को देखकर वोट देते हैं कि उनका विकास हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो जनता पार्टी बदल लेती है तो जनता का विश्वास तो हरास होता है। तो क्या दल बदल कानून को सख्त करने की ज़रूरत नहीं है?
जनता का विश्वास भारतीय जनता पार्टी पर है, नरेंद्र भाई मोदी जी पर है, आदरणीय योगी जी पर है, और भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा विकास के मुद्दे पे चुनाव लड़ा है।
जी।
2017 से पहले uttar pradesh एक बीमारू राज्य था, कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी थी, लेकिन योगी जी ने जब प्रदेश की कमान संभाली तो सड़क, बिजली, पानी, शिक्षा, चिकित्सा और कानून व्यवस्था पे बहुत बड़ा काम किया।
आ, सर, अपने कानून व्यवस्था की बात की तो एनसीआरबी रिपोर्ट आई है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की, तो वो कह रहे थे, उनकी रिपोर्ट है कि 2019 से 2020 में 28% क्राइम में इजाफा हुई है। इस पे आप क्या कहेंगे सर?
नहीं, मेरा कहना यह है कि कभी-कभी ये होता है कि और सरकारें रहीं तो उन सरकारों में मुकदमे भी दर्ज नहीं होते थे, मुकदमे लिखे ही नहीं आते थे, फरियादी आता था, उसकी कोई, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती थी।
जी।
हमारी सरकार में माननीय मुख्यमंत्री का आदेश है कि शत प्रतिशत मुकदमे लिखे जाएं, लेकिन कानून व्यवस्था का राज हमारी सरकार में कायम है।
आजकल की राजनीति में एक चीज़ देखा गया, 28 बनाम 20 प्रतिशत, ये क्या है, थोड़ा जनता को बताइए।
<laughs> अट्ठाईस बनाम बीस प्रतिशत माननीय मुख्यमंत्री का कहना है कि अस्सी प्रतिशत जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, भारतीय जनता पार्टी के विकास के साथ है।
जी।
और कुछ लोग जो भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता के नहीं हैं या उनकी सोच, उनके विचार भारतीय जनता पार्टी से नहीं मिलते हैं, तो उनको 20 परसेंट की श्रेणी में रखा गया है। तो यही कहना माननीय मुख्यमंत्री का।
अच्छा रितेश जी, एक आज पेपर में news छपी थी कि उनका एक नारा भी है अखिलेश यादव का समाजवादी पार्टी की तरफ से, 10 मार्च को आ रहा हूँ, 300 यूनिट फ्री ला रहा हूँ, तो इसका कितना प्रभाव पड़ेगा यहाँ पे?
इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है।
जी।
प्रदेश की जनता जानती है कि जिस समय समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो दो तीन जिलों के अलावा पूरे प्रदेश में बिजली पाँच पाँच छः छः घंटे भी नहीं मिलती थी।
जी।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई तो उसने बाईस घंटे, चौबीस घंटे बिजली देने का काम किया। जब बिजली ही नहीं दे सकते तो 300 यूनिट कहाँ से फ्री करेंगे? तो
भारतीय जनता पार्टी पर एक इल्ज़ाम लगते आए कि ये जात पात की पार्टी ही है, राजनीति करती है, हिंदू मुस्लिम पे राजनीति करती है, तो ये कितना हद तक सही है?
भारतीय जनता पार्टी यदि राम मंदिर की बात करे, जो कि हिंदुओं की आस्था से जुड़ा हुआ विषय है, कोई मुद्दा नहीं है, तो भारतीय जनता पार्टी सांप्रदायिक हो जाती है।
जी। जी।
अगर समाजवादी पार्टी वाले कब्रिस्तान बनाने का काम करें तो वो सांप्रदायिक नहीं होते क्या? भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी मात्र पार्टी है जिसने ये नारा दिया, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। हम लोग सरकारी योजनाओं में जाते, सरकारी कार्यक्रमों में जाते हैं और उस कार्यक्रम में जो भी योजनाएँ हैं जिसका लाभ लाभार्थियों को दिया जाता है, बिना भेदभाव के उनको लाभ दिया जाता है।
अच्छा, क्या लगता है रितेश जी, इस बार जनता अपना प्यार लुटाएगी, यानी यूँ कहें कि जनता एक बार फिर आपको सेवा का मौका देगी?
जनता अपना मन बना चुकी है, भारतीय जनता पार्टी के साथ है और प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
जी, अगर आप फिर से सत्ता में आते हैं तो यहाँ के जो विकास कार्य अधूरे रह गए, तो कौन-कौन से विकास के कार्य आप फिर से पूरा करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार uttar pradesh में बनती है, मुरादाबाद में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, तो जो भी विकास के कार्य अधूरे रह गए हैं उनको पूरा कराने का मैं पूरा संकल्पित हूँ कि उनको पूरा कराऊंगा।
जी।
यूनिवर्सिटी मुरादाबाद में एक बननी चाहिए, सरकारी यूनिवर्सिटी, उसको बनवाने के लिए पूरा संकल्प मैंने लिया हुआ है। सरकारी मेडिकल कॉलेज मुरादाबाद में बनना चाहिए, उसके लिए मैं संकल्पित हूँ। तो जो भी कार्य अधूरे रह गए हैं उनको पूरा कराया जाएगा।
अच्छा, एक सवाल, जैसे हम लोग मुरादाबाद पीतल नगरी में मौजूद हैं और यहाँ पे इनका कारोबार देश विदेश में होता है, तो क्या इसको और अधिक बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है? इस पे आप काम नहीं करेंगे?
नहीं, मुरादाबाद में लगातार काम बढ़ा है। जैसे कि मैंने बताया कि आठ हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट मुरादाबाद से होता था, तो इस साल वो एक्सपोर्ट बढ़ के नौ हज़ार करोड़ का हो चुका है।
जी। जी।
तो काम में लगातार बढ़ोतरी है मुरादाबाद की।
जी। जी, आखिरी में एक सवाल है कि AIPPA की तरफ से, जिसके तहत हम आपसे बात कर रहे हैं, खास करके आप जैसे राजनेता हो या फिर कोई वकील हो, डॉक्टर हो, उन लोगों से राय जानते हैं और उनकी राय आम जनता तक पहुंचाती है, तो इस AIPPA के बारे में आप क्या कहेंगे?
AIPPA बहुत अच्छा मीडिया चैनल है और मैं आप लोगों को जो काम आप लोग कर रहे हैं इसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और मैंने ये महसूस किया है कि AIPPA एक ऐसा मीडिया ग्रुप है कि जो निष्पक्ष होके जनता के बीच में काम कर रहा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया AIPPA के मंच पर अपने विचार साझा करने के लिए। उम्मीद है कि आप विकास के मुद्दे जनता के मापदंडों पर खरे उतरेंगे और इस क्षेत्र का विकास करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये है वर्तमान विधायक मुरादाबाद नगर विधानसभा से रितेश कुमार गुप्ता जी, जो कह रहे हैं कि विकास के मुद्दों पर सिर्फ हम बात करते हैं। देश में, देश में राजनीति तो होती है, धर्म पे राजनीति होती है, लेकिन इनका नारा है कि विकास पे हम राजनीति करेंगे। अगर दोबारा सत्ता में आए तो सिर्फ और सिर्फ विकास पे जोर देंगे, खास करके इस पीतल नगरी को विकसित करने के लिए जितना सहयोग हो सके ये अपना सहयोग करेंगे। राजनीति में पक्ष, आरोप और प्रत्यारोप हमेशा से लगते आ रहे हैं और लगाना हमेशा लोगों का काम होता है, खास करके विपक्ष लोगों का। लेकिन इन तमाम चीज़ों, इन तमाम बातों को ये नकार दिए। बाकी ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए और देखते रहिए AIPPA.